समुदर किनारे जिस वाइट रेट से लोग कलाकर्टियां बनाते हैं असल में वो रेट तो इस मशली की पूप से बनी है दरसल यह है पैरट फिश जिसे समंदर की गहराई के अंदर कोरल रीफ खाना बहुत पसंद है इसलिए यह अपने नुकीले दातों से खुरज कर कोरल्स खाती है जिसके अंदर भर-भर के कैलिशम कार्वोनेट मुझूद होता है जो की इस मशली के मुँ से पेट के अंदर जाता है और फिर वाइट रेट बनकर बाहर निकलता है यह मत पूछना की कहां से और साइंटिस्ट के अकोर्डिंग दुनिया भर की वाइट बीच की 70% रेट के पीछे इसी मशली की पूप है इसलिए जब भी आप बीच पर जाओ तो रेट में हाट डालने से पहले पेरट फिश को ज़रूर याद करना उसकी फिरी की पूप के लिए